2014 रोमेंटिक आक्शन फिल्म हीरो पंती जिसने ओडियन्स के मिक्स्ट रिव्यूज गें किये थे तो ऐसा लगता है कि आज यानि 29 एप्रिल को रिलीज हुई फिल्म हीरो पंती टू भी कुछ सिमिलर रिव्यूज ही लेने वाली है वेल ऐसा क्यों चलिये जानते हैं अगर आपको 2020 में रिलीज हुई एक्शन फिल्लर फिल्म बागी 3 पसंद आई थी तो डेफिनेटली हीरो पंती टू भी होने वाली है आपके लिए ब्लॉक बस्टर जहां बागी 3 बन गई थी 2020 की सेकंड हाइस्ट ग्रॉसिंग बॉलिवुड फिल्म तो वही अगर सेम ओडियंस हीरो पंती टू पो देखने के लिए जाती है तो हाँ ये फिल्म भी ब्लॉक बस्टर होने में पीछे नहीं रहेगी लेकिन अगर जाती है थोड़ी सी दिमाग वाली ओडियंस इस फिल्म को देखने तो शायद इसे मिले मिक्स्ट रिव्यूज हीरो पंती वन की तरह ही एहमद खान की डिरेक्ट की गई फिल्म जिसमें हीरो है बबलू यानि टाइगर शरॉफ विल्लन है लैला यानि नवाजुदिन सिद्धिकी और बबलू की लव इंट्रस्ट है इनाया यानि तारा सुतारिया चलिए स्टार्ट करते हैं फिल्म के विल्लन से एज यही कुछ नया देखने को मिला है फिल्म के हीरो ने तो आल्मोस्ट सेम टू सेम ही पार्ट प्ले किया है अपनी पहले की मूवीज की तरह यानि टाइगर का कोई नया साइड देखने को नहीं मिला है और वही नवाजु की ने शोकेस की है अपनी न्यू साइड एक पागल पंती वाले विलन के करेक्टर में तारा लग रही है फिल्म में काफी होट लेकिन अगर उनका करेक्टर थोड़े और फोकस और मेचॉर्टी के साथ लिखा जाता तो वो शायद इतने इरिटेटिंग ना नजर आती मूवी म चलिए अब फिल्म की थोड़ी पॉजिटिव बाते भी कर लेते हैं बैक्राउंड म्यूजिक फिल्म का काफी बढ़िया है फिल्म को एहमत ने फुल हॉलिवूड फील देने की कोशिश की है टाइगर का ट्रेन सीक्विंस एक दम जबर्दस है ओल इन ओल बात ये है कि फिल का ट्रेंटिक डायलोग भी है यहां छोटी बच्ची हो गया यानि अगर आप काईगर के फैन है तो इस फिल्म को आप जरूर देखने जा सकते हैं वी विल रेट हीरो पंती टू 3.5 स्टार्स आउट ओफ फाइव फॉर मोर सच बॉलिवूड नीज और रिव्यूज कीप व